घर के एंट्रेंस में जो Keyholders होते हैं, इसे अगर हम अपने हाथों से ही बनाते हैं तो बहुत ही कलरफुल लगते हैं। इन्हें बनाना आसान भी है। तो इसके लिए मैंने यहाँ एक रेक्टेंगुलर एमडीएफ बोर्ड लिया है। आप कोई सा भी लकड़ी का एक टुकड़ा ले सकते हैं जो इस शेप का हो। सबसे पहले मैंने इसे वाइट एक्रिलिक कलर से पेंट कर लिया है ताकि बेस वाइट हो। इसके बाद मैंने इसमें मार्किंग कर ली है ताकि जहाँ कहीं भी हमें कीज़ डालना हो वहाँ होल्स बना लिए। इस तरह के जो स्क्रूज़ हैं ये दुकान में आसानी से मिल जाते हैं। जो कारपेंटर के जो सामान रहते हैं वो सब जहाँ से ख़रीदते हैं वहाँ से हम ख़रीद सकते हैं। मेरे पास drilling machine था तो इसी की मदद से मैंने जहाँ जहाँ मार्किंग की थी वहाँ होल्स बना लिए हैं और इसे टांगने के लिए भी इसके ऊपर में दो होल्स बना लिए हैं। आखिर में सभी स्क्रूज़ को एक बार लगा करके देख लेंगे और इसका मेजरमेंट जो है ये 12 बाई फोर इंचेस है। इसके बाद स्क्रूज़ को मैंने खोल लिया है ताकि इसको थोड़ा डिज़ाइन कर ले, ताकि थोड़ा कलरफुल लगे ये। इसके लिए मैंने यहाँ decoupage पेपर लिया है। आप कोई सा भी डिज़ाइन वाला पेपर ले सकते हैं, प्रिंटेड पेपर हो या मैगजीन्स का पेपर हो, कुछ भी ले सकते हैं और अपनी इच्छा अनुसार इसे ग्लू से चिपका सकते हैं। मैंने यहाँ decoupage ग्लू लिया है और इसी से इसे चिपका लिया है। इसको चिपका लेने पर जो नीचे के जो होल्स थे ये कवर हो गए थे, इसलिए मैंने इसे एक बार पेंसिल से फिर से एक बार इसको होल्स को क्लियर कर लिया है। अब इतना कर लेने के बाद ये डिज़ाइन थोड़ा फेडेड कलर है तो इसको हाईलाइट करने के लिए मैंने लास्ट में चॉक कलर्स और एक्रिलिक कलर्स दोनों मिला करके इसे कलर कर लिया है। अब जो कोटिंग्स लिखना है, इसका जो बेस है इसको मैंने पीच कलर से डैबर की मदद से चॉक कलर लगा लिया है और जो भी डिज़ाइन में कलर्स है इसके अनुसार मिक्स मैच करके लगा लेना है। अब कोटिंग्स लिखने के लिए मेरे पास ब्लैक कलर नहीं था तो मैंने रेड येलो ब्लू तीनों को मिलाकर एक ब्लैकिश शेड बना लिया है। अब ये है एक कोटिंग, इसको मैं यहाँ ट्रेस करूँगी ये येलो कार्बन पेपर की मदद से। ट्रेस करने के बाद एक ज़ीरो नंबर के पेंट ब्रश की मदद से इसको सफाई से, इसको पेंट ब्रश की मदद से अच्छी तरह से लिख लूँगी ये कोटिंग्स। तो ये तैयार है।
इसके बाद जो डिज़ाइंस थे इसको भी हाईलाइट कर लिया है मैंने डार्क कलर से। और अब आखिर में इसके ऊपर एक कोटिंग decoupage ग्लू का लगाएंगे ताकि इसमें जब भी धूल या मिट्टी कुछ भी लगे तो ये ख़राब ना हो। आप चाहे तो इसके ऊपर आखिर में वार्निश भी लगा सकते हैं। थोड़ा स्पेस गैप लगा तो मैंने यहाँ डॉट्स भी लगा लिए हैं। आखिर में दीवार से इसको स्क्रू की मदद से इसको स्क्रू टाइट कर लेंगे और ये दीवार में फिक्स हो गए हैं।
वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो हमें ज़रूर कमेंट करें और हमारे दूसरे वीडियोस के अपडेट्स पाने के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.